CA course जो कि CA बनने के लिए किया जाता है स्टूडेंट्स के बीच में बहुत ही ज़्यादा फेमस होता है। फिर वो स्टूडेंट चाहे commerce stream से हो, आर्ट स्ट्रीम से हो या फिर साइंस स्ट्रीम से हो, लगभग हर दो में से एक स्टूडेंट CA बनना चाहता है और साथ ही साथ ये जानना चाहता है कि CA course क्या है या फिर CA कैसे बने। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कंप्लीट CA course क्या है और ये जानेंगे कि ट्वेल्थ के बाद CA कैसे बनते हैं as per new rules of 2018। Commerce से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल super commerce को अभी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए। तो देखिए, इंडिया में CA करने के लिए तीन रास्ते होते हैं, यानी आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं। आप चाहो तो ट्वेल्थ के बाद CA कर सकते हो, या फिर आप ग्रेजुएशन करने के बाद भी CA कर सकते हो, या फिर आपने आईसीएसआई और आईसीएआई के एग्ज़ाम दिए हैं तब भी आप CA कर सकते हो। यहाँ पर एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो CA है वो कोई भी स्ट्रीम का स्टूडेंट कर सकता है, यानी साइंस वाले भी CA कर सकते हैं, आर्ट वाले भी CA कर सकते हैं और commerce वाले भी CA कर सकते हैं। commerce वालों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट इसलिए होता है क्योंकि CA के जो भी सब्जेक्ट्स होते हैं वो सारे commerce के सब्जेक्ट्स ही होते हैं, इसीलिए ज़्यादातर CA का मतलब यही होता है कि यह commerce स्टूडेंट्स वाले करेंगे। ट्वेल्थ के बाद जब हम CA करते हैं तो जो एंट्री रूट है उसका नाम होता है फाउंडेशन कोर्स रूट, और ग्रेजुएशन या फिर आईसीएसआई और आईसीएआई के बाद अगर CA करते हैं तो उसका जो एंट्री रूट है उसको हम बोलते हैं डायरेक्ट एंट्री रूट। इन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि ट्वेल्थ के बाद में आपको फाउंडेशन कोर्स करना पड़ता है, जबकि अगर आप ग्रेजुएशन के बाद या फिर आईसीएसआई या फिर आईसीएआई के बाद अगर आप CA करते हो तो आपको फाउंडेशन कोर्स नहीं करना पड़ता, इसीलिए इसको डायरेक्ट एंट्री रूट कहते हैं। तो आइए हम डिटेल में बात करते हैं कि ट्वेल्थ के बाद CA कैसे बना जाता है। देखिए, ट्वेल्थ के बाद CA बनने के लिए जो स्टार्टिंग होती है वो CA foundation से होती है। पूरे कंप्लीट कोर्स में चार लेवल्स होते हैं जो आपको कंप्लीट करने पड़ते हैं just after your twelfth class. वो उसमें से पहला है फाउंडेशन कोर्स, दूसरा लेवल होता है intermediate course, then article training और लास्ट में होता है फाइनल कोर्स। एक एक करके हम इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फाउंडेशन कोर्स के बारे में। फाउंडेशन कोर्स का जो फर्स्ट स्टेप है वो यही है कि सबसे पहले आपको फाउंडेशन कोर्स में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है अपने बारहवीं के एग्ज़ाम्स देने के बाद। इसमें चार महीने का स्टडी पीरियड होता है और इसके जो एग्ज़ाम्स हैं वो दो बार होते हैं साल में। पहला होता है नवंबर के महीने में और दूसरा होता है मई के महीने में। अगर आप नवंबर के महीने में एग्ज़ाम देना चाहते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा तीस जून तक या फिर उससे पहले, और अगर आप मई के महीने में एग्ज़ाम देना चाहते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा इकतीस दिसंबर तक या फिर उससे पहले। एग्ज़ाम्पल, अगर आप 2020 में आपने ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दिए हैं तो आपके पास ऑप्शन है कि just after giving your exams of twelfth class you can register for CA foundation, यानी मार्च में आपने एग्ज़ाम दिए और 30 जून तक आप रजिस्ट्रेशन करा लो, फिर उसी साल के नवंबर में आप एग्ज़ाम दे लो। या फिर आप स्टडी करो और दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन कराओ और अगले साल यानी 2021 के मई के महीने में एग्ज़ाम दो। तो आई होप ये फाउंडेशन कोर्स क्लियर हो गया होगा। सेकंड लेवल होता है इंटरमीडिएट कोर्स। इंटरमीडिएट कोर्स का जो फर्स्ट स्टेप होता है वो यही होता है कि अगर आपने फाउंडेशन कोर्स पास कर लिया है तो आप इंटरमीडिएट कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अब इंटरमीडिएट कोर्स का जो ड्यूरेशन पीरियड होता है वो आठ महीने का होता है। इसके बीच में आपको एक ट्रेनिंग करनी होती है जिसको हम बोलते हैं आई सी I T S S, यानी integrated course on information technology and soft skill. इसमें आपको जो टेक्नोलॉजी है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दी जाती है और जो स्किल्स रिक्वायरमेंट होती है एक CA के लिए वो दी जाती है। चार हफ्तों का होता है ये। इसमें कंडीशन ये होती है कि आप जो इंटरमीडिएट कोर्स के जो ड्यूरेशन है उसमें आप ये कभी भी कर सकते हो, लेकिन थर्ड लेवल तक जाने से पहले ये आपको कंप्लीट करना होता है, यानी आर्टिकल ट्रेनिंग से पहले ये पहले ये आपको कंप्लीट करना होता है। इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं यानी इंटरमीडिएट ग्रुप्स के जो सब्जेक्ट हैं वो दो पार्ट में डिवाइडेड होते हैं, ग्रुप वन एंड ग्रुप टू। हर एक सब हर एक ग्रुप में चार चार सब्जेक्ट्स होते हैं। अब आप पर ये डिपेंड करता है कि आप दोनों ग्रुप को एक साथ पास कर सकते हो, यानी एक साथ एग्ज़ाम्स दे सकते हो, या फिर आप एक एक करके भी इनके एग्ज़ाम दे सकते हो। आठ महीने का स्टडी पीरियड करने के बाद आप एग्ज़ाम दीजिए दोनों ग्रुप के या फिर कोई भी एक ग्रुप के एग्ज़ाम दीजिए और उसके बाद चले जाइए थर्ड लेवल पर, जो कि कहलाती है आर्टिकल ट्रेनिंग। आर्टिकल ट्रेनिंग की जो ड्यूरेशन होती है वो तीन साल की होती है। अब इसमें वही कंडीशन क्या है कि आर्टिकल ट्रेनिंग ज्वाइन करने की कुछ कंडीशन होती है। कंडीशन ये होती है कि जो आई सी I T S S है यानी integrated course on information technology and soft skill, वो आपने कंप्लीट किया हो और साथ ही साथ जो इंटरमीडिएट कोर्स का जो दो ग्रुप है उसमें से कोई भी एक ग्रुप आपने पास किया होना चाहिए। आर्टिकल ट्रेनिंग जब आप ज्वाइन कर लेते हो तो इसके दौरान ही आप क्या करोगे, आप इंटरमीडिएट कोर्स का अगर आपका कोई भी ग्रुप रहता है तो वो आप पास करोगे। अब बात करते हैं final course. Final course last course होता है CA का और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होता है। रजिस्ट्रेशन फाइनल कोर्स में आप कराइए आर्टिकल ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद या फिर जब आपके छः महीने इसमें रह जाएं। इसमें भी एक आ, कोर्स होता है जो चार हफ्ते का होता है, फोर वीक्स का होता है। इसको हम बोलते हैं advanced integrated course on information technology and soft skill. आपको याद होगा कि इंटरमीडिएट कोर्स में जो एक चार हफ्तों की जो ट्रेनिंग होती है उसको हम आई सी I T S S कहते हैं और इस ये है advanced I C I T S S. इसमें वही टेक्नोलॉजी एंड स्किल सिखाई जाती हैं बट थोड़ा एडवांस्ड लेवल पर। अब ये जो ट्रेनिंग है ये आप कर सकते हो जब आप ट्रेनिंग कर रहे हो, यानी जब आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कर रहे होते हो तो आपकी जब दो साल जब लास्ट के रह जाते हैं, यानी जब एक साल आपका कंप्लीट हो जाता है ट्रेनिंग का और दो साल रह जाते हैं ट्रेनिंग के, तब आप इसको कर सकते हो, लेकिन फाइनल कोर्स को ज्वाइन करने से पहले ये आपको कंप्लीट करनी पड़ती है।
इसके बाद आप जब फाइनल एग्ज़ाम दोगे, यानी फाइनल कोर्स के जब एग्ज़ाम दोगे, तो वो या तो आप ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद दे सकते हो या फिर जब आपके ढाई साल कंप्लीट हो जाए ट्रेनिंग के, यानी जब छः महीने बच जाएं, तब आप फाइनल कोर्स के एग्ज़ाम्स दे सकते हो। आपने फाइनल कोर्स के एग्ज़ाम दे दिए हैं और उसमें पास हो गए हो, और अगर आपने ढाई यानी जब ट्रेनिंग के छः महीने बचे थे तब आपने फाइनल कोर्स ज्वाइन किया था, तो उसके बाद आपको जो जो भी ट्रेनिंग रहती है वो आप कंप्लीट कीजिए और उसके बाद आप charteredAccountant अपने नाम के आगे लगा सकते हो, यानी you will become charteredAccountant। आपकी जो जर्नी है वो हो जाती है कंप्लीट और आप उसके बाद बन जाते हो CA, जो कि मोस्ट रेप्यूटेड एक जॉब होती है, एक ऑक्यूपेशन होता है स्टूडेंट्स के लिए। तो इसी के साथ ये वीडियो हमारा ख़त्म होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए कीजिए, और इसके अलावा आप करियर से रिलेटेड कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं वो ज़रूर लिखिए। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.